कौन सी बातें हमें हमेशा गुप्त रखनी चाहिए? जिंदगी में किसी को मत बताओ। नंबर एक, आप विद्यार्थी हो तो भविष्य का लक्ष्य गुप्त रखो। नंबर दो, आप कहीं जा रहे हो तो गंतव्य गुप्त रखो। यहाँ तक कि बेटा बेटी की परीक्षा का केंद्र शहर गांव से दूर हो तो मत बताओ। नंबर तीन, अपनी सैलरी किसी से ना बताओ, इसे हमेशा गुप्त रखो। नंबर चार, आपकी नौकरी खुफिया ब्यूरो में हो तो इसे गुप्त रखो। नंबर पाँच, कहीं पर नौकरी का इंटरव्यू देना है तो इस बात को पड़ोसी और दोस्तों से गुप्त रखो। चयनित हो जाने पर भी तब तक ना बताओ जब तक ज्वाइन ना कर लो। नंबर छः, आपकी शादी होनी हो तो ससुराल का पता शादी तक गुप्त रखो। नंबर सात, घर में कहीं से धन की प्राप्ति हुई हो तो गुप्त रखो। नंबर आठ, बैंक अकाउंट नंबर और बैंक का नाम गुप्त रखो। नंबर नौ, संपत्ति का बंटवारा हो रहा हो तो बात पुरुषों के मध्य ही रहनी चाहिए। यहाँ तक कि बहू को इस मामले से खुद को दूर रखना चाहिए, यानी जेठानी देवरानी का इससे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। नंबर दस, बहन बेटी का रिश्ता तय किया हो तो रिश्ते की बात शादी होने तक गुप्त रखो। लड़की दिखाते वक्त पड़ोसन को मत बताओ, अचानक आ भी जाए तो उसे बहाने से लौटा दो। नंबर ग्यारह, बहन बेटी का कोई प्रेम प्रसंग खुल गया हो तो इसे गुप्त रखो। नंबर बारह, पति पत्नी का आपसी प्रेम संबंधी बातचीत या आपसी मनमुटाव की बात को हमेशा गुप्त रखो। नंबर तेरह, बेटा बिगड़ जाए या शराब जुआ खेलने लग जाए तो गुप्त रखो। नंबर चौदह, बेटा विदेश पढ़ने गया हो तो विदेश का सही नाम और उसका पता गुप्त रखो, दुश्मन विदेश तक पीछा करते हैं। नंबर पंद्रह, प्रॉपर्टी के पेपर्स गुप्त रखो। नई प्रॉपर्टी खरीदी हो तो जब तक जरूरत ना हो किसी को मत बताओ। नंबर सोलह, लॉकर किस बैंक में है यह भी गुप्त रखो। इससे संबंधित सलाह भी बैंक मैनेजर के अलावा किसी से ना लो। मैनेजर की उपस्थिति में भी लॉकर खोलने से बचो। जब वह अपनी चाबी लगाकर हट जाए तब खोलिए। नंबर सत्रह, घर में ज्वेलरी आई हो तो खासतौर से काम वाली बाई के सामने लेकर मत बैठो। काम वाली बाई को सहेली मत समझो। नंबर अठारह, अपना मोबाइल नंबर केवल खास नज़दीकी लोगों तक ही शेयर कीजिए, किंतु क्रेडिट डेबिट कार्ड का नंबर किसी से भी शेयर मत करिए।
नंबर उन्नीस, छोटे बारह से चौदह उम्र तक के बच्चों की स्कूल और किस वाहन से जाते आते हैं, यह बात भी गुप्त रखो। उनका वाहन अगर स्कूल द्वारा तय न हो तो ड्राइवर का पूरा पता नोट रखो। नंबर बीस, कहीं भ्रमण पर कई दिन के लिए जाओ तो यह बात गुप्त रखो। बेहतर होगा ताले को एक छोटे कपड़े से ढककर जाओ। किसी पड़ोसी को भी मत बताओ कि आप कब लौटेंगे। नंबर इक्कीस, घर में किसी को अगर कोई अति गंभीर बीमारी हो तो गुप्त रखो। बाहरी व्यक्ति की मदद केवल आपात स्थिति में ही लो। नंबर बाईस, बच्चा फैल हो जाए तो इस बात को गुप्त रखो, वरना बात जाहिर होने का बच्चे की मानसिकता पर विपरीत असर पड़ेगा। नंबर तेईस, शादी हो जाने पर पिछले प्रेम प्रसंग बताने की जरूरत नहीं। अपने सुहाग रात में ही अपनी पोल खोल दी तो उसके आगे जाकर गंभीर परिणाम होंगे और हमेशा ताने सुनने को मिलेंगे। नंबर चौबीस, पति के घर की बातें कभी मायके वालों को ना बताएं। नंबर पच्चीस, किसी गरीब को दिए गए दान की बात उजागर ना करो। नंबर छब्बीस, किसी से कर्ज या उधार लेने की बात किसी को ना बताओ। नंबर सत्ताईस, बुजुर्ग की लिखी गई वसीयत अपने तक सीमित रखें और इस बात को बहुत नज़दीकी वकील के अलावा किसी को ना बताएं। अगर वारिस नालायक हुआ या हुई तो बुजुर्ग पर वसीयत अपने मनमाफिक लिखवाने के लिए नाजायज दबाव बना सकते हैं। नंबर अट्ठाईस, कई बार नज़दीकी रिश्तेदार से किसी का कोई अवैध संबंध बन जाए या नज़दीकी रिश्तेदार बहनोई विशेष रूप से कोई अनैतिक कार्य कर बैठे तो रिश्तेदार से जो भी करना हो करिए, मगर यह बात घर परिवार से बाहर नहीं जानी चाहिए। नंबर उनतीस, पुरानी कहावत है कि पति पत्नी को भी एक दूसरे के समक्ष पूरी तरह एक्सपोज नहीं होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।